zostum injection को लोड करने के लिए एक टेन एम एल की सिरिंज होना चाहिए। अगर आप iv फ्लूइड्स के ज़रिए दे रहे हो, अगर डायरेक्टली आप दे रहे हो आईवी में और 1.5 ग्राम का इंजेक्शन है तो आपको 20 एम एल की सिरिंज लेनी चाहिए और स्लोली में आपको देना चाहिए। इसके अंदर ये zostum injection antibiotics होता है जो ट्रीटमेंट ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए यूज होता है। इसके बारे में अगली वीडियोज में बताऊंगा इसके uses, साइड इफेक्ट, डोज के बारे में। ये इंजेक्शन कि इसके अंदर दो कॉम्पोजिशन साल्ट होते हैं, एक होता है सिफोप्रोजोन और सेकेंड होता है सल्बैक्टम इंजेक्शन। इंजेक्शन को लोड करने से पहले उसकी एक्सपायरी डेट चेक करना बहुत ज़रूरी होती है और सिरिंज की भी एक्सपायरी डेट चेक करना बहुत ज़रूरी होती है इंजेक्शन देने से पहले। और थर्ड, डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन देखना बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी इंजेक्शन दे तो क्वालिफाइड डॉक्टर ही इसको प्रिस्क्राइब करे, उसके बाद में आप दे सकते हैं।
शीशे के बोतल के ऊपर जो पोर्शन आप देख रहे हैं प्लास्टिक का, इसको टच नहीं करना होता है because of ये स्टराइल होता है। अगर इसको आप टच करेंगे तो इन्फेक्शन होने के चांस बढ़ जाते हैं।
उसके बाद में डिस्टिल वाटर होता है, इसके अंदर 20 एम एल डिस्टिल वाटर होता है, लेकिन मुझे अभी 10 एम एल की ज़रूरत है तो 10 एम एल मुझे लेना है। उसके बाद में आपको जो बोतल देख रहे हैं इसके अंदर पाउडर होता है, जिस तरीके से आप देख रहे हैं इसके अंदर आपको 10 एम एल जो डिस्टिल वाटर आपने लिया है उसके अंदर आपको पुश कर देना है, मतलब इसके अंदर फिल कर देना है जो बॉयल के अंदर है ग्लास वाली। इसको शेक करने से पहले ठीक तरीके से और ध्यान से इसको पकड़ना होता है, क्योंकि अगर आपने ध्यान से नहीं पकड़ा अगर फर्श पे गिर गया तो ये टूट जाएगा और कॉस्टली इंजेक्शन है तो जिसकी वजह से पेशेंट का नुकसान होगा। इसको अच्छी तरीके से शेक कर लेना है। शेक इस तरीके से करना है कि बिल्कुल जो पाउडर और पानी बिल्कुल मिक्स हो जाए, ये दिखे नहीं कि मतलब कि पाउडर अलग हो रहा है और पानी अलग हो रहा है। उसके बाद में आपको चेक करना है। चेक करने के बाद में आपको सिरिंज में इसको लोड कर लेना है। अब मुझे डायरेक्टली नहीं, आईवी में नहीं देना है, मुझे iv फ्लूइड्स के अंदर देना है जो नॉर्मल सलाइन होती है। इसी तरीके से आप कोई सा भी इंजेक्शन लोड कर सकते हैं पेशेंट के लिए। अगर आपको आईवी में देना है तो उसके बबल्स चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगर बबल्स के साथ अगर आईवी में आपने दिया तो एयर एम्बोलिज्म होने के चांस बढ़ जाते पेशेंट को। ऐसी ही वीडियोज देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें।